नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल GYAN LO में। आज हम सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर 10 एक्सरसाइज 10.5 का। तो चलिए यहाँ पर क्वेश्चन ले लेते हैं। क्वेश्चन में हमें दिया गया है, if circles are drawn taking two sides of a triangle as diameter. अगर हम सर्कल को ड्रॉ करते हैं और दो साइड लेते हैं ट्रायंगल की एज डायमीटर। अब यहाँ पर देखिए हमने ए बी सी ये ट्रायंगल बनाई है, A B C, A B और ए सी ये क्या है, डायमीटर है। ए बी और ए सी ये हमने क्या मान लिए, डायामीटर दोनों सर्कल के ये हो गए अकॉर्डिंग टू स्टेटमेंट जो क्वेश्चन की है। हमें प्रूव क्या करना है, जब जो पॉइंट है इंटरसेक्शन का of the circle lie on the third side. अब ए बी और ए सी तो हो गई दो साइड जो कि हमने डायमीटर मान ली। अब जो ये पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है यानी कि डी है, वो हमें बताना है कि इस थर्ड साइड पर यानी कि बी सी पर लाई करता है, तो ये चीज़ हमें बतानी है। अब यहाँ पर हमने ए को डी से मिला लिया, पहले तो हमें ये काम करना है। अब यहाँ पर एंगल ये वाला देखिए, ये वाला एंगल देखिए और ये वाला एंगल देखिए, यानी कि एंगल ए डी बी ये कितने का है, 90 डिग्री का है। एंगल ए डी सी ये कितने का है, ये भी 90 डिग्री का है। देखिए ये 90 डिग्री के हैं। अब यहाँ पर अगर हम इन दोनों एंगल को ऐड कर दें, ए डी बी और ए डी सी को, इन दोनों को ऐड कर दें, इन दोनों को ऐड कर दें तो क्या मिलेगा हमें, तो हमें ये टोटल कितना मिलेगा, 180 डिग्री। यानी कि अगर एक लाइन है बी सी, इसके ऊपर अगर कोई एंगल हमें 180 डिग्री का मिले, यानी कि बी सी तो एक स्ट्रेट लाइन होनी चाहिए, क्योंकि 180 डिग्री हमें स्ट्रेट लाइन पर ही मिलता है, जैसे यहाँ पर हमें मिला, यानी कि ए डी बी इस तरफ का एंगल, ए डी सी उस तरफ का एंगल, दोनों जोड़े तो 180 डिग्री हमें मिला, यानी कि एक स्ट्रेट लाइन हो गई। तो ये जो डी पॉइंट है तो ये बी सी पर ही लाई करेगा, जो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है ये कहीं पर भी हो सकता है, ले सकते हैं, क्योंकि ये स्ट्रेट लाइन है तो इसी पर लाई करेगा। अगर इस पॉइंट पर हमें एंगल 180 डिग्री मिल रहा है तो ये जो है बी सी पर ही लाइन, बी सी लाइन पर ही लाई करेगा, क्योंकि एक स्ट्रेट लाइन है और 180 डिग्री का एंगल आ गया है। तो इस तरह से हम कह सकते हैं जो डी है वो पॉइंट बी सी लाइन पर लाई करता है। तो थैंक यू वीडियो देखने के लिए, और इसी तरह की वीडियोज़ के लिए आप हमारे चैनल GYAN LO पे हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद।